अंग्रेजों का इतिहास अगर आप पढ़ेंगे पिछले 500 वर्षों का दुनिया के लगबग 71 देशों को उन्होंने गुलाम बनाया पिछले 500 वर्षों में आस्ट्रेलिया उनका गुलाम हुआ, न्यूजिलेंड उनका गुलाम हुआ, सिंगापूर उनका गुलाम हुआ, होंग कोंग, ताइवान को अंग्रेजों ने गुलाम बनाया, भारत के पड़ोसी, बहुत सारे देश, इंडोनेशिया, मलेशिया अंग् अंग्रेजों के गुलाम रहे हैं, ऐसे 71 देशों में जहां जहां अंग्रेजों ने अपना सामराज इस्थापित किया था, उन सभी देशों को छोड़ने से पहले अंग्रेजों ने उनका बटवारा किया था, अफरीका का इतिहास अगर आप पढ़ेंगे, तो अफरीका मे अंग्रेजों ने साड़े 400 वरों की गुलामी लाई थी, या साड़े 400 वरों तक अफरीका में अंग्रेजों का सामराज चला था, और अफरीका के एक एक देश को सीधी सःल रेखा में उन्हों ने बांट दिया, अगर आप थोड़ा सा विशु के मान्चितर का अध्यन करे तो अफरीका का नक्षा अगर आप देखेंगे तो अफरीका के जो देश हैं जैसे नाइजीरिया है जैसे सोमालिया है जैसे एथियोपिया है जैसे जिम्बाब्बे है ऐसे अफरीका के छोटे बड़े देशों को आप देखेंगे नक्षे में तो सभी देशों की सीमा रेखा है, straight line है कोई देश चौकोर है कोई तिकोना है कोई चणपंचकोनी है कोई शटकोनी है इस तरह से देशों को काटा है मैं आपको जो कहना चाहता हूँ वो ये कि देश की सीमा कभी भी सीधी सरल रेखा नहीं होती देश की सीमा ये तेडी मेडी रेखा होती है भारत की सीमा को देखो अंग्रेज तो भारत को खंडगंड तोड़ना चाहते थे वो तो भारत देश के ऊपर भगवान की क्रपा हुई कि सरदार बल्लब भाई पटेल जैसा लहोपुरुष हम को बेज दिया उसी समय में और उनकी दूर द्रश्टी थी उन्होंने अंग्रेजों की चाल को काम्याब नहीं होने दिया वरना अंग्रेज तो भारत के पांच सो पैसे टुकड़े करना चाहते थे और भारत को वो ऐसे ही बांटने की योजना लेके आये थे जैसे अफरीका को उन्होंने बाटा तो अफरीका के देशों के बारे में आप ध्यान से देखेंगे सभी देशों की सीमाएं स्ट्रेट लाइन में हैं सीधी सरल रेखा है ऐसे माटा है अंग्रेजोंने मन मानी से मन मरजी से तो अंग्रेजों की योजना थी जैसे अफरीका में उन्होंने किया कि देश को छोड़ा तो बटवारा कराया उस देश का खंड खंड तोड़ा उस पूरे अफरीका के लोगों को वैसे ही उनकी योजना भारत के लिए थी कि भारत को वो छोड़ेंगे तो एक देश नहीं रह असाना शुरू किया और हर एक राजा को अंग्रेज ये कहा करते थे प्रत्यक्ष और परोक्ष रूप से कि आप चाहो तो भारत से अलग हो सकते हो और जादा तर राजा ये कहा करते थे नहीं हमको तो भारत में विलय होना है भारत में मिलना है तो फिर अंग्रेज उनको और लिए कहते थे कि फिर आपकी मर जी, भविश्य में आपका क्या होगा हम नहीं जानते तो इस तरह से राजाओं को भड़का कर राजखुमारों को भड़का कर उनकी योजना थी कि वो भारत को पांच सो पैंसट टुकड़ों में तोड़ें, लेकिन उनकी योजना कामयाब नह को छोड़कर एक रियासत थी जम्मू काश्मीर एक रियासत थी उसका नाम था जूनागर जो गुजरात में है समुद्र के किनारे है और एक रियासत थी हैदराबाद ये तीन रियासतों को छोड़कर पांच सो बासट रियासतों ने अंग्रेजों की किसी बात को नहीं माना थ और उन्होंने संकल प्लिया था कि भारत की आजादी के साथ हम भारत में ही रहेंगे भारत में ही विले होंगे हमारा भारत से अलग कोई अस्तित्त नहीं है तो अंग्रेजों की चाल कामयाब नहीं हुई पाँच सो बासट रियासतों ने भारत में मिलने का फैसला किया था और वो विले हो गए तीन रियासते अंग्रेजों की चाल में फसी थी जम्मू काश्मीर फसा हैदराबाद फसा और जूनागर फसा इन तीन रियासतों को अंग्रेजों ने बढ़का रखा था कि आप भारत में मिलोगे तो कोई फाइदा नहीं है आप भारत से अलग हो जाओ एक नया राष्ट बनाओ तो जम्मू काश्मीर में ये मांग शुरू हुई थी कि हम भारत से अलग एक नया राष्ट बनाएंगे इसी तरह जूनागर का जो राजा था वो मुसल्मान था उसने ये कहना शुरू किया था कि हम तो पाकिस्तान में जाके मिलेंगे और हैदराबाद का जो निजाम था वो भी ऐसी बातें करता था वो कहता था या तो मैं सुरतंत रहूं नहीं तो मैं पाकिस्तान में जाऊं भारत में तो नहीं मिलूँगा लेकिन सरदार पटेल की होशियारी ने और सरदार पटेल की बुद्धिमत्ता ने इन तीनों राज्यों को थोड़े समय के बाद फिर से भारत में मिला लिया था अंग्रेजों का साशन खतम होने के बाद ये तीनों रियासते भारत में आकर मिली ये एक कहानी है जो अंग्रेजों की समझ माने हमारी समझ अंग्रेजों के बारे में बनाने के लिए जानने के लिए आवश्यकता है दूसरी एक कहानी कि जब अंग्रेजों को ये समझ में आने लगा कि जादतर भारत की रियासतें अलग नहीं हो रही है वो सब भारत में ही मिलने को तयार है तब उन्होंने जिन्ना को अपनी महरा बना कर अपनी गुटी बना कर खेलना शुरू किया जिन्ना को अंग्रेजों ने एक प्यादे की तरह से इस्तेमाल किया शत्रंज का जो खेल होता है ना उसमें कुछ प्यादे होते हैं वैसे ही जिन्ना अंग्रेजों का प्यादा बना और जिन्ना के पीछे अंग्रेज तब से लगे हुए थे जब मुहम्मद अली जिन्ना लंदन में वकालत पढ़ने के लिए गया था बैरिस्टर हुआ था वो लंदन से उसने पढ़ाई की थी तब से अंग्रेजों ने जिन्ना को देख रखा था और जब वो भारत लोटा तो सब तरह का सहयोग करके जिन्ना की एक पार्टी खड़ी की जिसका नाम मुस्लिम लीग पढ़ा ये मुस्लिम लीग को बनाने के लिए सारा पैसा अंग्रेजों ने दिया जिन्ना को और ना सिर्फ पैसा दिया बलकि अंग्रेजों ने अपने अखवारों में मुस्लिम लीग के बारे में चर्चा और बखान करवाना शुरू किया अंग्रेजों के जो अखवार निकला करते थे इस भारत देश में जिन्ना की पार्टी के बारे में खुब बड़ी-बड़ी खबरें छपती थी छोटा सा कोई कारिक्रम जिन्ना की पार्टी करे तो अंग्रेजों के अखवार में मुख प्रश्ट पर उसका समाचार छपता था और इस तरह से जिन्ना को हवा भरी अंग्रेजों ने और धीरे धीरे तयार किया कि तुम तो अलग देश मांगो पाकिस्तान भारत में रहने की तुमें कोई जरूरत नहीं है और इस तरह से जिन्ना ने पाकिस्तान की मांग करना शुरू किया लेकिन भला हो भारत के मुसल्मानों का उन्होंने जिन्ना का समर्थन नहीं किया फिर धीरे धीरे अंग्रेजों ने कुछ मुसल्मानों को बंगाल के कुछ मुसल्मानों को और खासकर बिहार के कुछ मुसल्मानों को जो जिन्ना के साथ थे पैसे दे कर, फंड दे कर, रिश्वत दे कर, लालच दे कर, घूस दे कर तैयार करवाना शुरू किया कि तुम भी पाकिस्तान मांगो तो बंगाल में एक नेता निकल आया उसका नाम था सोहरा वर्दी और वो जिन्ना के साथ मिलके एक दूसरा नेता बना जिसने का मुझे पाकिस्तान चाहिए हमें पाकिस्तान चाहिए हमें संप्रदाई के आधार पर बटवारा चाहिए तो इस तरह से पाकिस्तान की मांग 1937 के बाद इस देश में खड़ी की गई अंग्रेजों की, पूरी ताकत उसमें लगी, पैसा लगा, उनकी शक्ती लगी, उनकी अकल लगी, उनकी बुद्धी लगी और इस तरह से ये बाद बढ़ती चली गई, बाद में क्या हुआ, 1942 में अंग्रेजों ने दूसरे विश्युद में जब उनकी बहुत बुरी हालत हो गई, दूसरा विश्युद 1949 से शुरू हो गया था, और जर्मनी ने अंग्रेजों की कमर तोड़ दी थी उस समय, जर्मनी क जो हिटलर था, उसने अंग्रेजों को इतना मारा था, इतना पीटा था कि हाल खराब हो गया था इनका, बम गिराए थे इतने पूरे इंग्लेंड पर कि लाखों लोग मर गए थे, और यूरोप के और देश जो अंग्रेजों को मदद कर रहे थे, वो भी पिट गए थे, त 1945 में जब दूसरा विश्यूद खतम हो गया, और अंग्रेजों की अर्थव्यवस्था पूरी तरह से द्वस्त हो गई, तब तो अंग्रेजों ने खुल कर कहना शुरू कर दिया, कि अब भारत छोड़ कर वो चले जाएंगे, और 1946 में बाकाइदा उसकी गोशना हो गई, औ लेकिन जब 42 से अंग्रेजों का ये मन बन गया, कि उनको भारत से चले जाना है, छोड़ देना है, तो उन्होंने भारत के नेताओं से बिना बताये हुए, ट्रांसफर ओफ पावर की बात करना शुरू किया, और उन नेताओं में बहुत महत्वण उनके लिए जिन्ना था, और जिन्ना को फिर से उन्होंने यही बात समझाना किया, अलग पाकिस्तान ले लो, अलग देश ले लो, तुम प्रदान मंत्री हो जाओगे, तुम ऐसे हो जाओगे, और ये सब चलना हो गया, और आगे ये बढ़ता चला गया, अंत में ये हुआ, महत्मा गांदी एक बड देश में ये ऐलान कर दिया था, कि भारत बटेगा नहीं, भारत एक रहेगा, अखंड रहेगा, अगर भारत का बटवारा कोई करना चाहता है, तो उसको दिन में सपने देखना बंद कर देना चाहिए, मैं होने नहीं दूँगा, और एक दिन तो इतनी कठोर बात कही उन्ह कि भारत के करोणो नागरिक गांधी जी के साथ थे, तो करोणो लोग भी गांधी जी के संकल्प के साथ थे, हिंदू हो, मुसल्मान हो, सब लोग गांधी जी के साथ कहते थे कि हमें भी भारत का बटवारा नहीं कराना है, तो माउंट बेटन नाम का एक आदिमी भेजा गय इंग्लेंड और उसको इस लिए बेजा गया कि वो जाकर भारत का बटवारा कराने में मदद करे और मांट बेटन को भारत में अंग्रेजों का आखरी वॉइस अराय माना जाता है आखरी गवर्नर जनरल माना जाता है उसने आकर जो गोटियां बिचाई उसके आधार पर भारत के बटवारे की प्रश्टबूमी तयार हुई उसने क्या किया जिन्ना को और ज्यादा राजनेतिक महत्वा कांच्छा से प्रेरित कराके एकदम से पक्का खड़ा कर दिया कि हमको तो पाकिस्तान नहीं चाहिए तो बाचीत शुरू हुई और उस बाचीत में जो अंदर के दस्तावेज हैं जो मैं आज आप से कहना चाहता हूँ वो ये कि जिन्ना एक बार महत्मा गांधी से मिलने गया महत्मा गांधी ने जिन्ना को पूछा भई तुमको क्या चाहिए कि पाकिस्तान चाहिए क्यों चाहिए मुझे प्रधान मंतरी होने का है अलग मुसल्मानों का देश बनाने का है तो मातमाल गांदी ने का कि भारत के मुसल्मान तो चाहते नहीं कि अलग पाकिस्तान बने वो तो तुम्हारे साथ है नहीं तो जिन्ना ने कहा कि नहीं मेरे साथ बहुत मुसल्मान है तो गांदी जी ने कहा कि देश में एक जन्मत संग्रे करा लो तो जिन्ना उस बात से पीछे हट गया फिर गांदी जी ने बड़े प्रेम से समझाते हुए कहा कि तुमको प्रधानमंत्री ही होना है न तो भारत के हो जाओ इसमें क्या बुराई है लेकिन देश तो एक रहे देश तो नहीं तूटे तो जिन्ना तुरन तयार हो गया और गांदी जी को लगा कि इसकी यही कमजोरी है कि यह प्रधानमंत्री होना है इसको अब जिन्ना ने जब यह मान लिया कि मैं प्रधान मंत्री हो जाओं तो उसने का फिर भारत नहीं बटवारा मुझे करना फिर भारत को नहीं तोड़ना माने प्रधान मंत्री पत चाहिए अब जिन्ना के सामने जो व्यक्ती थे प्रधान मंत्री पत के उम्मीदवार वो थे पंडित जवारलाल नहरू और उन्होंने एक ऐसी कड़वी बात कह दी जिसमें सारे देश की दिशा बदल गई मैंने आप से कहा था बहुत ध्यान से इस बात को सुनिएगा कि थोड़े से किसी छण विशेश पर हम एक मामूली सी भूल करते हैं और वो देश के लिए पूरा इतिहास बदल देती है जब नहरू जी के सामने ये बात आई कि जिन्ना प्रधान मंतरी बनने के लिए बात कर रहा है और वो देश का बटवारा नहीं चाहता तो गांदी जी ने संदेशा बिजबा दिया कि ठीक है जिन्ना को प्रधान मंतरी सुईकार कर लेने में कोई गलती नहीं है अगर देश तूटने से बचता है तो इसको प्रधान मंतरी सुईकार करने में कोई दिक्कत नहीं है नहरू जी ने एक बहुत कड़वा वाक्य कहा परम पूजनी स्वामी जी हम लोगों को बार बार ये कहते रहते और मैं इस बात को विशेश रूप से ध्यान से सुनता हूँ कि भाशा का प्रमाद नहीं होना चाहिए बोली में प्रमाद नहीं होना चाहिए और वो प्रमाद नहरू जी की बोली में आ गया नहरू जी ने पब्लिक एक स्टेटमेंट कर दिया पूरे देश की जनता के सामने उनका बयान आ गया कि मैं मुहम्मद अली जिन्ना को अपने कैबिनेट के मंत्री मंडल के चपरासी के रूप में भी नहीं देख सकता पंडित जवारला नहरू ने ये कह दिया कि मैं मुहम्मद अली जिन्ना को अपने मंत्री मंडल के चपरासी के रूप में भी नहीं देख सकता माने सीधी सी बात है कि मैं उनको अपने मंत्री मंडल का चपरासी नहीं बना सकता प्रधान मंत्री बनाना तो बहुत दूर की बात है और ये बात जिन्ना के दिल में तीर की तरह से चुप गई और जिन्ना ने फिर कहा कि अब तो मैं पाकिस्तान बना के ही रहूंगा चाहे जो हो जाए और यही अंग्रेज चाहते थे अंग्रेज और ने फिर उस मौके को लपक लिया और जिन्ना को थोड़ी और हवा दी और थोड़ा भड़का दिया और फिर उसने मारकट शुरू करा दी एक डाइरेक्ट एक्षन प्लैन शुरू हुआ था बंगाल में और जिन्ना के मुस्लिम लीग पार्टी के जो सदस्य हुआ करते थे उन्होंने तलवारे निकाल कर हिंदों का कतले आम शुरू कर दिया था बंगाल में और इस बयान के बाद सारी इस्थती और परिस्थती बदल गई महात्मा गांदी बहुत कोशिश करते रहे कि किसी तरह से बात बन जाए लेकिन वो बात नहीं बनी और जिन्ना उसके बाद फिर माना नहीं और गांदी जी को मिलने भी नहीं आया फिर उसने कहा कि पंडी जवारला नहरू कहते हैं कि मैं उनके मंद्री मंदल का चपरासी बनने लाइक नहीं हूँ और कॉंग्रेस के कई बड़े नेताओं को ये जानकरी दी थी कि ये जिन्ना जादा दिन का महमान नहीं है इसको बोन टी बी हो गई है ये दो चार छे महीने जिन्दा रहेगा उसके बाद मर जाएगा इसको प्रधान मंत्री अगर बनाना है तो बन लेने दो देश तो एक रहेगा बटवारा नहीं होगा लेकिन किसी ने उस डॉक्टर की बात पर ध्यान नहीं दिया और अंत मैं फिर वो हुआ अंग्रेज तो तयार बैटे थे तो अंग्रेजों ने अपनी संसद में एक कानून पास कर दिया जिसका नाम था इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट और इस कानून की परिभाशा में ये तै किया गया कि इस कानून के पास होते ही भारत के दो हिस्से हो जाएंगे एक भारत रहेगा दूसरा पाकिस्तान हो जाएगा पाकिस्तान कहां कहां हो जाएगा उसकी सीमा तै कर दी अंग्रेजों ने और भारत कहां कहां रहेगा उसकी सीमा तै कर दी अंग्रेजों ने और इस तरह से ये बटवारा हो गया और आपको इतिहास की एक सच्चा ही बताना चाहता हूँ जो दर्द देती है दिल में वो ये कि पाकिस्तान मिलने के थोड़े महीने के बाद ही जिन्ना मर गया सच में मर गया और वो टीवी से मर गया उसको बोर्ण टीवी थी तो बार बार उसके डॉक्टर की बात याद आती है कि उसका डॉक्टर ये कहा करता था कि ये पाट-छे महीने का महमाने इसको बन लेने दो प्रधान मंत्री बाकी तो फिर पूरा देश हमारा ही है लेकिन किसी ने उस डॉक्टर की बात को गंभीरता से नहीं लिया अगर ले लिया होता तो भारत की ये एतिहासिक गलती हमसे नहीं हुई होती और पाकिस्तान नाम का देश अलग नहीं हुआ होता और ये भारत एक अखंड देश रहता अब उसके बाद क्या हुआ कि जिन्ना तो मर गया और मरने के बाद फिर पाकिस्तान का जो हाल हुआ वो आपकी आँकों के सामने है उसमें मैं विस्तार में नहीं जाना चाहता क्योंकि पाकिस्तान के आंतरिक मामले में मैं दखल नहीं देना चाहता लेकिन जितना मामला भारत से जुड़ा हुआ है वो ये है अब इस मामले का अंतिम जो वो निकला सच बन के सामने कि बटवारा हुआ भारत पाकिस्तान तो मुसल्मानों को पाकिस्तान जाना है और हिंदूओं को पाकिस्तान से भारत आना है बहुत सारे मुसल्मानों ने पाक तो इतने लाख लोगों की मारकाट कभी किसी देश में नहीं हुई जो भारत में हुई भारत और पाकिस्तान के बनने पर लाखों लोगों का कतले आम हुआ है उसके सही सही आंकड़े नहीं मिलते पाकिस्तान के आने वाले और भारत से पाकिस्तान जाने वाले लाखों लोगों का कतले आम हुआ लाखों माँ बेहन बेटियों की इज़त लूटी गई लाखों छोटे छोटे बच्चों का कतले आम किया गया उस जमाने के दस्तावेज को पढ़ते हैं तो आँखों में आसू आते है भर भर के गाडियों में, ट्रेनों में, बसों में, बेल गाडी में, गोड़ा गाडी में, खचर में लोग धेर के धेर इधर से उधर उधर से इधर जाते थे किसी को अपना घर छोड़ना पड़े संपत्ती छोड़नी पड़े अपनी सब्विता अपनी संस्कृती छोड़नी पड़े और उजड कर दूसरी जगे जाकर रहना पड़े इसका दर्द वही बता सकता है जिसका उजाड हुआ है घर और भारत में ऐसे लाखों परिवार है शायद मैं कहूं तो अब कुछ करोड परिवार ऐसे होंगे जो उजड़ कर पाकिस्तान से भारत में आए और सब कुछ उन्होंने वहां छोड़ा था कुछ नहीं ला पाए और यहां लाकर शून्न से उन्होंने अपना जीवन शुरू किया और आज भगवान की करपा से वो शिकर तक भी पहुँचे प्रणाम है उनकी महनत को बंदन है उनकी महनत को कि पाकिस्तान से उजड़ कर आए कुछ हाथ में नहीं था आकेले आए किसी की पत्नी छूट गई वहां पर किसी का पिता छूट गया किसी की बेटी छूट गई किसी की बहन छूट गई किसी की माँ छूट गई किसी का कुछ छूटा किसी का कुछ छूटा और किसी तरह से मारते पीटते भागते भूगते यहां आकर उन्होंने कहीं कहीं आशियाने बनाए और आशियाने बनाकर भारत देश को और अपनी इस मात्र भूमी को उन्होंने मान लिया कि अब यही हमारी मात्र भूमी है यही कर्म भूमी है और उसकी सेवा में लग गए और भगवान ने भी उनको उनकी मेहनत का फल दिया कि आज वो काफी अच्छे व्यवस्थित हैं लेकिन ये बटवारे का धर्द उनके दिल में जो टीस मारता रहता है ये शायद कब जाएगा मालूम नहीं है ये हमारी एक बहुत बड़ी एतिहास एक भूल थी कुरसी के एक पद के लिए प्रदान मंत्री पद के लिए ऐसा सत्ता का समझोता नहीं हो सका जो सब को समावेश कर सके और उसी में ये सारा खेल खेल लिया और अंग्रेजों ने आग में घी डाल दिया उनका तो पहले से मन था कि पाकिस्तान को बनवाना ही है और ये हमारे देश में एक बड़ा उन्होंने विश का बीज बो दिया अब ये विश का बीज ऐसा हमारे लिए मुश्किल बन गया है गले की फांस बन गया है ना निगलते बनता है ना उगलते बनता है अब वो जो तीन राज्य भारत में मिलने को तयार नहीं थे जम्मू काश्मीर एक था जूनागर और एक था हैदराबाद तो बटवारा हो गया भारत की सरकार भारत में बन गई पाकिस्तान की सरकार पाकिस्तान में बन गई तब सरदार पटेल ने कोशिश की कि ये जो तीन राज्य हैं इन तीनों राज्यों को भारत में मिलाने के लिए प्रयास किया जाए तो जूनागर राज्य को उन्होंने मिला लिया बाद में हिदराबाद भी भारत में मिल गया क्योंकि सरदार पटेल ने दोनों राजाओं को ये कहा था कि तुम पाकिस्तान जाना चाहते हो तो चले जाओ तुम्हारा राज्य पाकिस्तान नहीं जाएगा क्योंकि तुम्हारी जनता की इसके लिए अनुमती नहीं है हैदराबाद रियासत में सरदार बल्लब भाई पटेल ने एक आंतरिक सर्वेक्षन कराया था क्योंकि वो भारत के ग्रह मंतरी बन चुके थे उन्होंने एक आंतरिक सर्वेक्षन ये कराया था कि हैदराबाद रियासत में रहने वाले लोगों से पूछो वो क्या चाहते हैं तो पता चला 97 प्रतिशत लोगों ने ये कहा कि हम तो भारत में ही रहना चाहते हैं हमारा पाकिस्तान से कोई लेना देना नहीं है तो सरदार बल्लब भाई पटेल को हुसला बढ़ा उतसा बढ़ा और उन्होंने हिधरबाद की निजाम को का कि तुमको जाना है तो चले जाओ ये राज्ज तो भारत में ही रहेगा क्योंकि यहां के नागरिकों का कहना है कि हम भारत में रहना चाहते हैं और हैदराबाद का निजाम फिर तैयार नहीं हुआ तो एक दिन सरदार पटेल ने उनको संकेत में एक धमकी दी थी कि निजाम ये समझ लेना कि मैंने मेरे हातों में चूड़िया नहीं पहन रखी है जब तक मैं तुम्हें जहेल रहा हूँ तब तक जहेल रहा हूँ आरे हैदराबाद में उतरेंगे और एक जटके में पूरा हैदराबाद भारत में मिल जाएगा और उसके समानां तर हैदराबाद रियासत में एक संग्राम चल रहा था पूरी रियासत को भारत में मिलाओ नागरिकों की तरफ से एक आंदोलन चल रहा था और इस आंदोलन में बहुत बड़ी भूमिका थी आरी समाज के नेताओं की आरी समाज के नेता पूरे हिदराबाद रियासत में उस समय सक्रिय थे और भारत के कुछ समाजवादी नेता जैसे श्री राम मनोहर लोहिया और उनकी एक बड़ी फाज ये सब इस बात के लिए सक्रिय थे कि हिदराबाद को भारत में मिलाना है तो हिदराबाद रियासत के गाओं गाओं में ये नेता घूम घूम कर प्रचार कर रहे थे और जनता को समझा रहे थे कि आपको पाकिस्तान नहीं जाना है भारत में रहना है तो उसका फल मिला था उस परचार का बहुत बढ़ा फल मिला था जनता ने ये फैसला कर लिया था कि हम तो भारत में ही रहेंगे तो निजाम एक दिन फिर भाग गया। भारत छोड़कर और भारत में पूरा हिद्रपाद राजे मिला लिया गया। और इसी तरह से जुनागडका हुआ। का गाना गाते रहते थे और अंग्रेज उकमन में था कि ये जम्मू कश्मीर तो अलग होई जाए जैसे पाकिस्तान अलग हुआ और अंग्रेज उस आग में घी डाल रहे थे उसी समय पाकिस्तान ने जम्मू कश्मीर पर हमला कर दिया और जैसे ही जम्मू कश्मीर पर हमला हुआ तो महराजा हरी सिंग के हाथ पाउँ फूल गए उनके पास पूरी सेना नहीं थी जो पाकिस्तान के हमले का सामना कर सके और महराजा हरी सिंग को ये दिख गया कि अब तो पाकिस्तान की सेना जम्मू तक पहुँचने वाली है अब ज़्यादा दूर नहीं है और अब तो ये श्रीनगर भी गया जम्मू भी गया सब कुछ गया तो उनके दिल में था कि एक सौतम्त राश्ट्र बनेगा अब तो लगा कि ये पाकिस्तानी राश्ट्र बन जाएगा तो अंत में उन्होंने हतियार डाले और सरदार बल्लब भाई पटेल के पास अपने प्रधान मंतरी को भेजा और कहा कि अब आप हमें बचाओ तो सरदार बल्लब भाई पटेल ने मुस्कराते हुए का कि हम क्यों बचाएं आपको क्यों बचाएं जम्मू कश्मीर तो भारत का अंग है नहीं और आप तो कहते हो कि हम स्वतंत्र देश बनाएंगे तो अपना स्वतंत्र देश बना लो हम आपको क्यों बचाएं तो जो प्रधान मंत्री था महराज हरी सिंग का बहुत होशयार बहुत चतुर्व यक्ती था उसने का कि इस समय बहस करने का समय नहीं है बाद में हम तै कर लेंगे लेकिन ये पाकिस्तानियों से तो हमें बचाना है अपने राज्य को तो सरदार पटल ने का कि मैं मेरी सेना भेज सकता हूँ और पाकिस्तानियों को हमारी सेना गाजर मूली की तरह से काट देगी लेकिन एक शर्त है तो शर्त क्या है शर्त ये है कि आप बिना किसी शर्त के भारत में मिलने का फैसला करो और ऐलान करो कि भारत में आपका पूरा राज्य का विलय होगा उसी कंडिशन पे भारत की सेना आपको बचाने के लिए आएगी क्योंकि तकनी की रूप से जब तक आप भारत देश से जुड़ते नहीं है तब तक भारत की सेना आपकी रक्षा क्यों करेगी क्योंकि भारत की सेना तो भारत की सीमाओं की रक्षा करने के लिए है और जम्मू काश्मीर क्योंकि भारत का अंग नहीं बन पा रहा है और आपने एलान कर दिया है कि इसको सुतंत्र देश बनाना है तो हम आपकी रक्षा तो नहीं कर पाएंगे तो प्रधान मंतरी भागा भागा वापस गया महराजा हरी सिंग के पास और कहा कि सरदार पटेल ने तो ना कह दिया, सेना तो नहीं आएगी जब तक हम भारत में विले के रस्तावेजों पर हस्ताक्षर नहीं करते भारत के साथ विले के संदी पत्र पर हम हस्ताक्षर नहीं करते तब तक भारत की सेना नहीं आएगी और हम तो अब मारे जाएंगे और उस समय पाकिस्तानी सेना श्री नगर के बिलकुल नजदीक में थी हमला करते हुए वो आगे बढ़ रहे थे कबाईली लोग पाकिस्तानी सेना में भरपूर मदद कर रहे थे तो माराज़ा हरी सिंग ने फिर दस्तावेज पर हस्ताक्षर किये भारत में जम्मू कश्मीर का विले हुआ और जम्मू कश्मीर भारत का अबिन अंग बना और सरदार पटेल के सामने जब ये दस्तावेज प्रस्तुत हो गए कि महराजा हरी सिंग ने स्विकार कर लिया है तो फिर सरदार पटेल ने आदेश किया कि अब भारत की सेना जम्मू काश्मीर कूच करेगी तो भारत की वायू सेना ने और थल सेना ने रातो रात 24 गंटे में जम्मू कश्मीर में जो अपरेशन चलाया वो दुनिया का सबसे अद्बुत अपरेशन था हजारों सैनिक उतार दिये जम्मू काश्मीर में और उन सैनिकों ने जो पराक्रम दिखाया वो भी दुनिया में अद्बुत था आप कल्पना कर सकते हैं श्री नगर तक पाकिस्तान की सेना पहुंच चुकी हो आप सोचो कहा तक आ गई सेना वहां तक पाकिस्तान की सेना पहुंच चुकी हो तब भारत की सेना ने एंट्री की थी प्रवेश किया था और प्रवेश करते करते गाजर मूली की तरह से पाकिस्तानियों को काट दिया था और पाकिस्तानी फिर उल्टे पैर भागे वहां से और भागते भागते भारत की सेना ने जब उनका पीछा किया तो पाकिस्तानी सीमा तक भारत की सेना पहुँच गई और पाकिस्तानी सीमा का एक बड़ा हिस्सा भारत की सेना के कबजे में आ गया और भारत की सेना के कबजे में आ गया तब भारत के सेनी कितने उत्साह से भरे हुए थे इतने जोस से भरे हुए थे कि भारत के प्रधान मंतरी को वो बार बार कह रहे थे कि आप कुछ करना मत बस थोड़ी महलत और दे दो लाहोर और कराची अब हमारे हाथ में आने वाला है ये ज़्यादा दूर नहीं है लेकिन उसी समय फिर हम से एक भूल हो गई और उस भूल की चर्चा मुझे करनी है वो भूल क्या हो गई भारत के प्रधान मंत्री ने भारत के ग्रह मंत्री को बिना पूछे अपनी तरफ से युद्विराम की गोशना कर दी युद्विराम का नियम है कि जब युद्विराम की गोशना की जाती है तो कैबिनेट की मीटिंग बुलानी पड़ती है और उस मीटिंग में बात रखनी पड़ती है और पूरी कैबिनेट उस पे सही माने और मंत्री मंडल का सबका हाँ हो जाए तब प्रधान मंत्री उसकी गोशना कर सकता है लेकिन प्रधान मंत्री महोदे ने ना तो कैबिनेट की मीटिंग बुलाई ना उनकी सहमती ली उन्होंने अपने मन से घोशना कर दी और वो घोशना भी उन्होंने ऐसे नहीं की लोगों के सामने रेडियो पे जाके कर दी दिल्ली का ओल इंडिया रेडियो इस्टेशन है वहां गए और जाकर घोशना कर दी और अपनी तरफ से दुनिया बर को ये कह दिया कि हम संयुक्त राष्ट संग की मद्यस्तता में इस जम्मू काश्मीर के मामले को हल करेंगे माने संयुक्त राष्ट महासंग आए और हमारे और पाकिस्तान के बीच में चौधरी बनकर बैटे और इसका फैसला वो ये करे कि जम्मू कश्मीर भारत में रहेगा कि पाकिस्तान में रहेगा जब पहले से ही जम्मू कश्मीर के महराजा ने ये बोल दिया था हस्ताक्षर कर दिये थे दस्तावेज उसके मौझूद है कि वो तो भारत में विले कर चुके है तो भारत के प्रदान मंतरी को ये कहने का कोई बात नहीं बनती कि भारत के और पाकिस्तान के बीच में जम्मू कश्मीर को हम एक डिस्प्यूटिड एरिया मानते हैं विवादित छेत्र मानते हैं और इसका फैजला से उक्तराश्र महासंग में होगा बस वहीं से ये एक छोटा सा बयान हमारे गले की फास बन गया और हड़ी बन गया अब पाकिस्तान बार-बार इसी को कहता रहता है कि भारत ने तो बोला है जम्मू कश्मीर डिस्प्यूटिड एरिया है विवादित छेत्र है और भारत में तो बोला है कि इसका फैसला सेयुक तुराश्ण Triple Mahasabah के द्वारा होगा तो सेयुक तुराश्ण महासabah के लोग आएं जम्हू कश्मीर में रहें भारत की सेना वोह से हटाई जाए पाकिस्तान की सेना भी वहाँ ना रहे और जम्मू कश्मीर में एक जन्मत संग्रे कराया जाए और वो जन्मत संग्रे के आधार पर जो तै हो उससे तै किया जाए कि जम्मू कश्मीर भारत में रहेगा कि पाकिस्तान में रहेगा अब तकनी की बात जो मैं कहा रहा हूँ लेकिन सेयुक्त राष्ट महासवा के लिए जम्मू कश्मीर एक विवादित छेत्र है और विवादित छेत्र में चौधरियों को गुसने का दखल करने का अधिकार है तो जम्मू कश्मीर के मामले में सेयुक्त राष्ट को भी दखल करने का अधिकार है। और वहीं से ये सारा मामला खिचड़ी बन गया, खटाई में पड़ गया, अच्छा खासा पूरा जम्मू काश्मीर वहां के महराजाने दस्तावेजों पर हस्ताक्षर करके भारत के साथ विले कराया, लेकिन प्रधान मंतरी महोदे के एक छोटे से बयान ने सारे मामले को बि करते हैं, और अमेरिका कभी नहीं चाहता कि ये जम्मू कश्मीर का मामला सुलच जाए, क्योंकि वो ये मानता है अमेरिका कि भविश में जम्मू कश्मीर कभी अमेरिका की मदद करने के लिए आएगा, इसलिए इसको विवादित ही रहने दो, क्योंकि विवादित छेतर मे गुसने के लिए रास्ता खुल जाता है अमेरिका को क्या इंट्रेस्ट है जम्मू काश्मीर में अमेरिका की ये रणनीती है कि भविश में कभी भी चीन के साथ युद्ध लड़ना पड़ा तो जम्मू कश्मीर अमेरिका के सैनिकों के लिए शरण स्तली बन सकता ह। बविश में चीन के खिलाफ अमेरिका को हुआई हमला करना पड़ा तो अमेरिका से हुआई जाजा कर चीन पर हमला तो नहीं कर सकते क्योंकि इतना पेटरॉल उन में नहीं चल पाएगा कि अमेरिका से उड़ान बरें और चीन पे आकर हमला करें अमेरिका के हवाई जहाजों को उड़कर पहले उतरना पड़ेगा भारत के किसी इलाके में जो चीन के नस्दीक है फिर दुबारा उसमें इनन बरा जाएगा तब जाकर वो हमला कर पाएंगे तो अमेरिका को दिखाई देता जम्मू काश्मीर बहुत सुरक्षित है चीन की सीमा वहाँ से लगती है तो भविश्य में कभी चीन से युद लड़ना पड़ा अमेरिका को तो जम्मू काश्मीर अमेरिका के लिए एर बेस का काम करेगा और ये एर बेस तभी तक काम करेगा जब तक जम्मू काश्मीर विवादित है इसलिए अमेरिका इस मामले को हल होने ही देना नहीं चाहता स्युक्त राश्र महासावा में जब जब ये विशय आया जब जब ये बहस हुई अमेरिका ने वीटो लगा कर इसको फसाया और इसको हल नहीं होने दिया और आज तक ये हल नहीं हो पा रहा है और ये हल नहीं हो पा रहा है तो उसका अंतिम दुश परिनाम क्या हो रहा है कि जम्मू कश्मीर पर पाकिस्तान अपना हग जमाता है और जम्मू कश्मीर की जनता कहती है कि हम भारत में रहेंगे आप बोलेंगे जम्मू कश्मीर की जनता क्यों कहती है भारत में रहेंगे इतनी बार जम्मू कश्मीर में चुनाव हो चुके हैं और इतनी बार भारत की इस पार्टियों को लोगों ने वोट दे दिया है और इतनी बार वहां भारत के नेताओं की सरकारे बन चुकी है इस से बड़ा प्रमाल और सबूत क्या चाहिए कि जम्मू कश्मीर की जनता भारत में ही रहना चाहती है लेकिन जम्मू कश्मीर के कुछ नेता जो अमेरिका से पैसा पाते हैं जिनको पाकिस्तान से धना आता है वो अलग राग अलापते रहते हैं और उन्होंने कुछ संगठन बना रखे हैं और उन संगटनों की मदद से गाहे बगाहे वो एक शिगूफा छोडते रहते हैं और उनका एक ही शिगूफा है प्लेवी साइट होना चाहिए जनमत संग्रे होना चाहिए अब मैं बांता हूँ कि वोट की राजनीत से बड़ा जनमत संग्रे और कौन सा होता है और आपने देखा है कि एक चुनी होई सरकार वहाँ पर है उसके पहले भी वोट हुए है और उसके पहले भी चुनी होई सरकार बन चुकी है तो सारी दुनिया को यह नहीं दिखाई देता कि वहाँ चुनी होई सरकारें बन रही है और वोट की ताकत पर बन रही है उनको तो वो जनमत संग्रे वाली बात प्लेभी साइट वाली बात दिखाई देती है जो गलती से पंडी जवारला नहरू के मुझे निकल गई और हमारे लिए फास्क बन गई गले की हड़ी बन गई अब इसी को आधार लेके आतंकवाद चल गया है इसी को आधार लेकर आतंकवादी गत्विदी चल रही है और उन आतंकवादी गत्विदियों से एक इलाका है जो पूरी तरह से प्रभावित है और वो इतनी बुरी तरह से प्रभावित है कि वहां रहने वाले मूल निवासि को अपने घर चोड़कर द्वार चोड़कर शंपत्ति छोड़कर भागार कहीं दूसरी जगए शरणार्थी के रूप में रहना पड़ रहा है यह भारत में ही हो रहा है दुनिया के शायद किसी दूसरे देश में इसका उधारण नहीं मिलेगा अपने ही देश के मालिक अपने ही देश के राजा अपनी ही संपत्ती और सब्विता के मालिक अपनी सब संपत्ती सब्विता संस्कृती को छोड़ कर कहीं शरनार्थी की तरह से जीवन बिता रहे है मैं तो जम्मू में गया हूँ दिली में गया हूँ मैंने वो इलाका देखा है जहां जम्मू कश्मीर से निश्काशित पंडित जम्मू कश्मीर के पंडित बहुत दर्द भरी जिंदगी बिता रहे हैं उनकी पीडियां गुमनामी में खो रही है उनकी सब्विता उनकी संस्क आपको क्या करना है आपको क्या सीखना है मेरा आपसे विनम्र निवेदन है जो इस पूरी दुरगटना से हमें सीखना है वो ये कि कभी भी हम प्रमाद ना करें और ऐसी भाशा और ऐसी बोली का استعمال कभी ना कर दे कि बविश्च में हमारा एक छोटा सा वाक्य बारत स्वाब इमान के पूरे काम के लिए मुश्किल बन जाए इस पूरी दुरगटना से जो सीख लेने की जरूरत है और दूसरा उनमाद में आकर आवेश में आकर जोश में आकर होश को खोकर कुछ ऐसा ना कर बैठें जो भविश्य के भारत के लिए खत्रा बन जाए इस भूल से हमें यही जानना और सीखना है